हेलो एवरीवन, आपने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर एक वर्ड सुना होगा मेमोरी मैनेजमेंट। और मेमोरी मैनेजमेंट के अंदर जो हम पढ़ते हैं Garbage Collection, और फिर उसमें पढ़ते हैं ऑटोमेटिक Garbage Collection. तो ये क्या होता है? देखिए, मेमोरी मैनेजमेंट, मेमोरी जो है हमारे कंप्यूटर की, ठीक है, मेन जो हम प्राइमरी मेमोरी बोलते हैं वो रैम को बोलते हैं। और जब भी मेमोरी का हम नाम बोलते हैं तो उसको रैम ही समझा जाता है, क्योंकि हार्ड डिस्क के अंदर मैनेज करने की इतनी ज़रूरत नहीं है, उसमें खूब सारा स्पेस हमारे पास रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। पर मैं जो रैम है हमारी वो लिमिटेड है। तो करंटली जो प्रोग्राम रन कर रहा है, हमारा जो सॉफ्टवेयर रन कर रहे हैं, वो रहते हैं हमारे रैम के अंदर। और जैसे हम उनको बंद करते हैं सॉफ्टवेयर को, तो वो रैम से हट जाता है। तो रैम के अंदर करंटली जो डेटा यूज आ रहा है वो उसमें रहता है। अब जैसे कि रैम की साइज़ है वो एक लिमिटेड रहती है, आजकल तो आठ आठ जी बी तक आने लग गई है, उससे भी ज़्यादा आने लग गई है, लेकिन ये बहुत ही कॉस्टली होती है, तो बहुत ज़्यादा भी नहीं रखते हैं इसमें। तो इसको मैनेज करना ज़रूरी होता है कि जो डेटा हमें काम में आ रहा है वो सिर्फ उसी डेटा को रैम में रखना है, बाकी डेटा को हमें वहाँ से हटा देना है, डिलीट कर देना है। अब Garbage Collection में क्या होता है, गार्बेज का मतलब होता है कचरा। अब यहाँ पर रैम के अंदर कचरे से मतलब क्या है, तो कचरे की डेफिनेशन क्या होती है, गार्बेज की डेफिनेशन होती है कि कोई भी ऐसी चीज़ जो हमारे काम की नहीं है उसको हम बोलते हैं कचरा, गार्बेज। तो यहाँ पर काम का क्या नहीं है, अगर हमारी कोई फाइल है उसको हमने काम में ले ली, अब वो काम में नहीं आ रही है, तो उसको अगर हम रैम में रखेंगे तो हमारे लिए कचरा है, तो उसको हम यहाँ से हटा देंगे। दोबारा जो काम में लेनी है तो हम वापस हार्ड डिस्क से लोड कर लेंगे उसको। तो ऐसा डेटा जो हमारे मेमोरी के जो ब्लॉक्स हैं उनको ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है और वो कुछ काम का भी नहीं है, तो हम उसको वहाँ से रिमूव कर देते हैं और जो मेमोरी ब्लॉक्स हैं उनको हम फ्री कर लेते हैं ताकि हम उसमें दूसरा डेटा स्टोर कर सकें। तो इसको गार्बेज को हटाने की जो प्रक्रिया है वो होती है Garbage Collection. जो मेमोरी ब्लॉक्स हैं उनमें से डेटा को रिमूव करके उनको फ्री करके रखना, उनको खाली करके रखना, इसको बोलते हैं Garbage Collection. Automatic Garbage Collection में क्या होता है कि ऑटोमेटिक होता है, यूजर को करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, सी, सी प्लस प्लस के अंदर ऑटोमेटिक Garbage Collection नहीं होता है। तभी आपको क्या होता है, कई बार आप प्रिंट ऐप कराते हैं, सी आउट कराते हैं, और उसके अंदर आपने अगर वेरिएबल एक बना दिया I N T A और उसके अंदर कुछ वैल्यू भी स्टोर नहीं कराई है, ठीक है, ये प्रैक्टिकली आप करके देखना। तो अगर किसी लैंग्वेज के अंदर आपने कोई वेरिएबल बनाया, उसमें वैल्यू कुछ भी आपने असाइन नहीं की है और आपने उसको प्रिंट करवाया है स्क्रीन के ऊपर, फिर भी उसके ऊपर स्क्रीन पर कुछ ना कुछ रैंडम वैल्यू उसमें प्रिंट होती है। इसका मतलब उस लैंग्वेज के अंदर ऑटोमेटिक Garbage Collection नहीं हो रहा और पुरानी कोई वैल्यू उस मेमोरी लोकेशन पर पड़ी हुई थी जिस पर हमने ए को वहाँ पर लगाया है, जहाँ पर ए का एड्रेस दिया है कि ए में जो वैल्यू डालेंगे वही रहेगी, तो वहाँ पर पुरानी कोई वैल्यू है तो वो वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, हमें स्क्रीन पर दिखाई देगी। लेकिन अगर ऑटोमेटिक Garbage Collection है तो वहाँ पर वैल्यू जीरो आएगी, कुछ भी वैल्यू नहीं रहेगी यहाँ पर, क्योंकि वो वैल्यू है उसको रिमूव कर दी गई है। तो ये आपको प्रैक्टिकली करके भी देखना है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ऑटोमेटिक Garbage Collection, जो आजकल जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेजेस हैं उनमें सब में ये फीचर प्रेजेंट रहता है। Thank you.